हेलो बच्चो कसकाई जिसकी नोटबुक में नहीं होता है रफी सर का ट्रिक्स एंड कंसेप्ट उससे नहीं बनता एक्जाम में एवरी कोशन कुईक एंड परफेक्ट जी हां बच्चो आज की इस वीडियो लेक्चर में जो ट्रिक्स और जो कंसेप्ट में देने जारा वो ब है तो इसलिए ध्यान से समझना वो सारे डिफेरेंशल ही क्वेशन जो इस फ़म में हो या फिर इस फ़म में हो तो ऐसे डिफेरेंशल इकक्वेशन को कैसे सॉल करेंगे तो ध्यान से देखो d yy dx plus यहां पर पी मैं लिके मैं लिखा है जो again function of x हो सकता है या constant हो सकता है वैसे ही दूसरा form dxy dy plus r, r again function of y हो सकता है x की power 1 होना चाहिए into में is equal to s s function of y हो सकता है या constant term हो सकता है तो अब यहाँ पे ध्यान से देखना है कि इसको याद कैसे रखेंगे कैसे आप समझेंगे तो द्यान से देखो dy y उपर है तो y की power 1 होना चाहिए और नीचे में dx है तो y के साथ यहाँ पे जो भी function multiply होगा वो x का होना चाहिए या constant होना चाहिए यह क्यों भी function x का होना चाहिए या constant होना चाहिए वैसे यहाँ पे द्यान से देखो dxy dy उपर में X है तो X की पार 1 होना चाहिए और नीचे में Y है तो X के आगे जो भी function multiply होना चाहिए वो Y का function होना चाहिए या constant और S भी Y का function होना चाहिए या constant तो वो सारे differential equation जो इस form में हो या इस form में हो तो इस form easily एक simple trick से एक simple concept से solve कर सकते हैं तो पहले मैं कुछ example के थुरू आपको समझाता हूँ कि आपका given differential equation इस form में है या इस form में है कैसे पैचानेंगे जैसे example number 1 तो ध्यान से देखो इसको पहले rearrange करके लिख लेते हैं तो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ D Y Y D X राइट हमें यहाँ पे plus चाहिए तो मैं लिख दिया plus और यहाँ पे इसको ऐसे लिख सकते है minus 1 into Y is equal to cos X राइट अब यहाँ से compare करो D Y Y D X आ गया plus आ गया इसका मतलब P क्या हो गया minus 1 राइट Y की power 1 हो चुका है और Q क्या हो गया cos X तो इसका मतलब यह आपका linear differential equation है इस वाले form में है वैसे ही example number 2 तो ध्यान से देखो यह भी देखने में नहीं लग रहा है कि इस form है तो थोड़ा सा हमें ले के आना परेगा तो कैसे ला सकते हैं इस पूरी equation को X से divide कर दो तो क्या हो जाएगा D Y Y D X अगर X से divide कर देंगे तो D Y Y D X और यहां पर ध्यान से देखो plus 2 by X in 2 में क्या हो जाएगा Y is equal to X आप compare करो D Y Y D X आगया plus आगया Y आगया Y का power 1 तो आगये जो 2 by X है यही मेरा क्या है P और Q क्या हो गया मेरा X तो यह भी आपका उस वाले form में है वैसे ही example number C को दियान से देखो इसको कैसे लिख सकते हैं Y D X is equal to X plus 2 Y square into में D Y अब ध्यान से देखो अगर इसको डिवाइट करेंगे तो नीचे में यह डिवाइट में आएगा तो calculation tough हो जाएगा तो Y को डिवाइट करते हैं ताकि इसको separate कर सकते हैं right तो ध्यान से देखो यह क्या हो जाएगा D X by D Y इदर और यह इदर डिवाइट करेंगे तो ध्यान से देखो X Y Y plus 2 Y अभी यह आपका proper form में नहीं है तो इसको एक बार और ऐसे लिख सकते हैं D X by D Y इसको इदर लेकाएगे तो ध्यान से देखो plus minus में 1 by Y into में X लिख सकता हूँ Y बात हो जाएगा is equal to 2Y तो अब अगर आप ध्यान से इस equation को देखो तो यह आपका इस से match कर रहा है D X Y D Y आ गया plus आ गया तो इसका अतलब R मेरे लिए क्या हो गया minus में 1 upon Y क्यों क्योंकि X की power 1 है और S क्या हो गया 2Y तो आपको यह 4 example sufficient है यह समझाने के लिए कि आपको कोई भी equation given है तो पहले आपको पैचानना है कि इस form में या इस form में तो थोरा सा कहीं पर rearrange करना पड़ेगा कहीं पर extra thing करना परेगा अगर वो इस form में या इस form में आ जाता है तो इसका solution कैसे लिखेंगे very simple तो direct solution या तो इस form में हो या इस form में उसका direct solution यहां लिख दिया है अगर इस form में होंगे तो Y into integrating factor is equal to integration of Q into integrating factor और plus C हो जाएगा और वैसे अगर इस form में होगा तो X दियान देना यहां पर X उपर था तो X into integrating factor is equal to integration of S into integrating factor plus C now अब question यह राज होता है कि Sir integrating factor क्या है तो very simple अगर इस वाले form में होगा तो Y के आगे जो function है उसको क्या कर लेना integrate कर लेना है जैसे इस case में minus 1 को integrate कर लेंगे इस case में 2 by X को integrate कर लेंगे तो integrate करने पर कोई एक function आएगा उसको E की power में चरा देंगे तो क्या हो जाएगा integrating factor तो इसलिए यहां पर लिखा Y into integrating factor और यहां पर यह वाला function Q जैसे यहां पर cos X है उसको multiply कर देंगे किस से जो integrating factor आएगा और फिर उस function का integration करना है integration बिल्कुल वैसे करना है जो indefinite में आपको बताया है प्लस C तो यह आपका direct solution हो गया इस वाले का वैसे इस वाले का करना होगा तो X into integrating factor जैसे इस वाले में ध्यान से देखो तो हमें क्या करना परेगा minus में 1 upon Y को integrate करेंगे तो integrate करेंगे तो कोई function Y का आएगा उसको E की power में चरा देंगे तो integrating factor आगया तो X into integrating factor is equal to integration of S यहाँ पर S केतना है 2Y into जो भी integrating factor आएगा फिर उसको integrate करना है राइट प्लस C लिख देंगे तो यह आपका differential equation इस वाले form का solution हो जाएगा तो अच्छे से समझे लो अभी मैं इस पर base example ले करके भी आपका और भी concept को clear करता हूँ question number 1 में x dy is equal to y of dx plus y dy है y of 1 1 है और y of x greater than 0 है यह बोड़ रहा है तो y of minus 3 आपको बताना है तो यहाँ पे ध्यान से जो समझना है जो concept आपको लगाना है कि यहाँ पे x की power 1 है यहाँ पे y जब multiply होगा तो y square हैगा तो इसका मतलब अगर यह linear differential equation बना भी तो dx by dy वाला form बनेगा तो पहले हम क्या करते हैं इसको arrange करते हैं तो क्या हो जागा x dy is equal to y dx plus y square dy यहाँ भी dy है यहाँ भी dy है तो x side कर लेते हैं तो y dx को ऐसी रहने देता हूँ और इसको इधर लेके आएंगे तो क्या हो जागा x minus y square in 2 में dy अब इस dy को इधर divide कर दो तो y dx by dy is equal to x minus y square हुआ अब y से डिवाइट करता हो तो क्या हो जाएगा d x by dy is equal to x by y minus में y राइट अब इसको इधर लेके आता हूं तो ध्यान से देखो d x by dy plus minus में 1 upon y into x is equal to minus y अब अगर आप ध्यान से देखो तो यह मेरा एक linear differential equation हो गया क्यों क्योंकि यहां x है तो यहां x की पर 1 यहां y है तो y का function तो यह r हो गया और यह vy y का function तो यह s हो चुका है यह उस वाले form में आ गया तो इसका direct solution आपको बता रखा हूं क्या लिखेंगे x into integrating factor is equal to integration of integrating factor into में द्यान से देखो तो यह वाला function that is s dy plus c अब integrating factor कैसे निकालेंगे तो उसके लिए पहले हमने बोला था r को integrate कर लो तो integration of minus 1 by y dy क्या हो जागा आपका minus में ln y तो इसलिए integrating factor क्या था e to the power यह वाला function तो minus में ln y we know e to the power ln x जो होता है वो x होता है तो पहले तो इसको लिख लेंगे 1 by e to the power ln y और यह क्या हो जागा 1 by y तो आपका integrating factor आ चुका है now इसको यह पूट करते हैं तो x into 1 by y is equal to integration of 1 by y और s आपका है minus में y dy plus c तो यह cancel हो जाएंगे y y तो यह minus dy तो इसका integration सिर्फ y हो जागा तो क्या हो x by y is equal to minus y plus c अब हमें यह c निकानना है तो द्यान से देखो क्या दिया है कि अगर x की value 1 हुई तो y भी कितना है 1 तो यह पूट कर दो x1 y1 तो यह 1 इधर यह minus 1 होगा इधर आगा तो c कितना हो जागा का 2 तो हमारा equation क्या होगा द्यान से देखो x by y is equal to minus y plus 2 राइट c की वैलू पूट कर दिया आप जो हमें value निकानने है वह y of minus 3 मतलब x जब minus 3 होगा तो y क्या होगा राइट तो पूट कर दो तो यहां क्या हो जाएगा minus 3 by y is equal to minus y plus 2 इसको इधर multiply कर दो तो क्या जाएगा द्यान से देखो minus 3 is equal to minus y square प्लस में 2y अभी सब को इधर लिया तो यहां पर द्यान से देखो इसको factorize कर देंगे minus 3 plus 1 तभी यह minus 2 आएगा तो यह finally क्या हो जाएगा y minus 3 into y plus 1 is equal to 0 तो यहां से solve करेंगे तो y आ जाएगा 3 and y आ जाएगा minus 1 बट यहां condition दिया है कि y of x क्या होना चाहिए greater than 0 that means positive value लेना है इसलिए y is equal to 3 so our option will be c that is 3 question number 2 में the solution of dx by dy plus x by y is equal to x square तो यहां पर ध्यान से देखो dx by dy plus इसको 1 upon y into x is equal to x से इसको लिख सकता हूँ बट अगर आप ध्यान से देखो तो यह अपने standard या proper formula नहीं है यह अभी ध्यान से देखो तो यहां x तो x की power 1 तो हुआ y तो यहां function of y है लेकिन यहां function of x है यही problem create कर रहा है यहां अगर function of y होता तो फिर easily integrate कर लेते यहां पर अगर one होता तो भी कर सकते थे राइट कोई constant time होता तो यही problem create कर रहा है तो क्या करेंगे पहले इससे divide कर देते हैं तो क्या हो जागा one by x square dx by dy plus यहां पर ध्यान से देखो तो एक x cancel हो जागा one upon xy is equal to one बट अगर आप ध्यान से देखो तो अभी भी यह अपने standard formula नहीं तो इसको लाने के लिए मैं क्या करता हूँ यह जो problem create कर रहा है one by x इसको put कर देता हूँ t तो ध्यान से देखना अच्छा problem है यह तो one by x को t put कर दिया अब इसको नीचे में dy लाना है तो इसको differentiate करता हूँ तो क्या हो जागा minus में one upon x square dx by dy is equal to dt by dy now अब अगर आप ध्यान से dt by dy और यहाँ पर दियान से देखो तो one by x तो हमारा t हो गया तो यह क्या हो जागा plus में t by y is equal to one हो गया तो अब अप ध्यान से देखो तो इसको standard form में ला सकते हैं अब इसमें क्या करते हैं minus one से दोनों तरफ मल्टिप्लाइ कर देते हैं तो यह क्या हो जागा d t by dy plus minus में one upon y into t is equal to में माइनस में 1 यहां पर द्यान से देखो तो देखो यहां से टी तो टी का पार 1 y तो y का function और यहां पर constant हम आगे तो अब यह standard form है इसलिए अच्छा problem है यह द्यान से समझना तो अब इसका हम कर सकते हैं पहले तो क्या करेंगे इसको इंटिग्रेट कर लेंगे तो इसका integration माइनस में 1 अपन वाई डी आइंटिग्रेशन क्या हो जाएगा माइनस में एलन वाई राइट तो इंटेग्रेटिंग फैक्टर निकल लेते हैं इंटिग्रेटिंग क्या हो जाएगा यह वाला फंक्शन तो माइनस में एलन वाई इसको लिख सकते हैं वान अपॉन ए टुदी पर एलन वाई वी नो कि ए टुदी पर लॉग एक्स हो जाता है तो यह क्या हो जाएगा वन बाई वाई तो आपका इंटेग्रेटिंग फेक्टर आ गया अब यहां जो यहां पर ध्यान से देखो यह एक का फंक्शन तो क्या यां पर द्याण से कर सकते हो तो तो उदर मल्लॉपाई और yc, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, 1 by x is equal to minus में y ln y plus c y, right, तो आब यहाँ पे ध्यान से देखो, तो 1 by x is equal to c y minus में y ln y, so your option will be b, तो इस तरीके से ठिंक करना है, तो यह एक अच्छा problem था, जहाँ पे direct linear differential equation form में नहीं है, substitution method से पहले उसको convert कियें, और फिर उसको solve कियें, तो ध्यान से देखो, अच्छा problem है यह, question number 3 में d y y dx plus y by x is equal to sin x है, तो इस differential equation का solution आपको बताना है, तो यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखो, तो क्या है d y by dx, प्लस इसको लिख सकता हूँ, 1 by x into y is equal to sin x, तो यहाँ पे ध्यान से देखो, तो यह already अपने standard form में, कैसे y, तो y का power 1 है, यहाँ function of x, यहाँ function of x, तो सबसे पहले इसको integrate कर लें, तो 1 by x dx का integration क्या हो जागा, ध्यान से देखो, ln x, इसलिए integrating factor आपका direct क्या हो जागा, e to the power यह function, तो यह हो गया, ln x, e to the power ln x, x हो गया, तो integrating factor आ चुका है, तो अब यहाँ पे इसका direct solution लिख सकते हैं, क्या हो जागा, y into integrating factor, that is, x is equal to integration of integrating factor, into this function, that is, sin x, और dx plus c हो जागा, अब यहाँ पे ध्यान से देखना, u into v rule लगेगा, दो function का multiplication है, integration करने में, तो यहाँ पे इसको first function लेंगे, और इसको second function, क्यों, क्योंकि आपको बताया था, i late, i late के according inverse, right, तो यहाँ पे inverse नहीं है, फिर logarithmic वो भी नहीं है, algebraic, algebraic function को first function लेना है, right, तो यह लेंगे, तो we know की integration of u into v क्या होता है, first function into integration of second function, minus derivative of first function into integration of second function, और इस पूरे function का क्या होता है, integration, तो यही rule में यहाँ पे लगाता हूँ, तो ध्यान से देखो, इधर तो y into x आप कर रहे गया, यहाँ पे first function और integration sin x का, तो you know minus में क्या हो जाएगा, cos x, right, minus derivative of false function, तो x का derivative one, integration second function, तो उसका already minus cos x आ रहा है, और यहाँ minus है, तो वो plus हो जाएगा, और उसका integration करेंगे, तो क्या हो जाएगा, sin x plus c, तो आप क्या करेंगे, इसको इधर लियाएगे, तो y x plus x cos x is equal to क्या हो जाएगा, sin x plus c, अब इसमें x common ले सकते हैं, तो x into y plus cos x is equal to क्या हो जाएगा, sin x plus c, so your option will be b, तो द्यान से देखो, इस step से भी आपको ठिंक करना परेगा, तो it's very easy, क्योंकि indefinite integration में already सारी चीज़ आपको बता रखाऊं, question number 4 में dyy dx plus this function into y is equal to this function है, और इस solution का differential देखो, तो यह already अपने standard form में कैसे, यहाँ y है, तो y की power 1, यहाँ function of x है, यहाँ भी function of x है, तो हम directly इसको integrate कर सकते हैं, तो सबसे पहले इस function को integrate कर लेते हैं, तो यह p वाला जो function है, तो क्या हो जाएगा, 3x square upon 1 plus x q dx का integration, अब यहाँ पर ध्यान से देखो, 1 plus x q को, अगर मैं t put करता हूं, तो 1 का derivative 0, और यह क्या हो जाएगा, 3x square dx is equal to dt, तो इसको यहाँ substitute कर देता हूं, तो यह क्या ध्यान से देखो, यह पूरा क्या हो गया, dt by t का integration, तो यह क्या हो जाएगा, ln t, इसलिए हमारा integrating factor क्या हो जाएगा, e to the power this function, तो this function is ln t, तो यह सिरिफ क्या हो जाएगा, ध्यान से देखो, t, और t क्या हो जाएगा, तो यह हो जाएगा, 1 plus x q, अब इसका direct solution आपको मालूम है, क्या हो जाएगा, y into integrating factor, तो 1 plus x q, right, is equal to integration of, यह integrating factor, तो 1 plus x q, और यह वाला, आपका q function, right, तो यह 1 upon 1 plus x q, dx plus c, तो ध्यान से देखो, यह cancel हो जाएगा, तो direct क्या हो जाएगा, y into 1 plus x q is equal to, इसका integration x plus c, so your option will be, what b, तो इस तरीके से आपको solve करना है, तो अगर मेरा यह परियास बेट आपको पसंद आया, तो इस video lecture को जादा से जादा लोगों में share करो, यहाँ पर मैंने चार problem लेकर के आपको एक अच्छा सा concept समझा दिया है, कि कभी-कभी आपको extra rearrange करकर करके linear differential equation में लाना पर सकता है, किसी question में हो सकता है कि substitution method से भी differential equation को उसे standard form में लेकर आ सकते हैं, कहीं-कहीं पर u into v rule भी लगाना पर सकता है, जो indefinite integration बता है, और कहीं पर आपको इस type से substitute करकर करके भी करना पर सकता है, तो यह ध्यान से आप समझ लें, thank you अेँ ज से आपको क करकी लेगार चारे के बता है, क्हाल सकता है, तो यह वe कर रांदाधको में भी का मुंटवाटर जाब कर के ज बता पर